कि यह प्रेंट्स कैसे हो आप लोग मैं हूँ आपका दोस्ट चैरी और चैल स्विच चैरी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज के व्लॉग में मैं बनाने जा रहा हूं चिकन कल मैं देरादून के मूती बजार में था तो गलती से मंडी की तरफ से अफुक्या आया त मुझे लगा जार रहा हूं खकाना चाहिना तो नोस्तिकन बनाने वाली है कि आ पिसमें क्या करेंगे तेल डालेंगे हंँ इसको भुनेत के लिए खंग्य bewusst टेस्सरी चिकन मदनना जीगरा अपने ही रस से यह बहुतोंती चकन मरनों मता है अपको और बाद में डालेंगे त तो आपको मैं दिखाता हूं कैसे बनता है चिकन मजा जाएगा अलिए स्टार्ट करते हैं तो गाइज यह अपना चिकन लोकी बिल्कुर जम चुका है तो इस सोल्ड हो चुका हूं फोड़ा यह बड़ा फटेगी इस ती अच्छे दोना जरूड़ी है फिर बनाएंगे चिकन मैं आपको दिखा देता हूं कि नॉर्मल चिकन यह जो शॉक से मिलता है ठीक है लेकिन यह जम चुका है कि मैंने फ्रीजर में रब दिया था कल रात को लाकर तो इससे दोते हैं फुड़ा सा नॉर्मल होगा यह फिर बनाएंगे चिकन यह देखिए गाई अपना दो चिकन ह तो पहले में इसे पानी में डाल के थोड़े के लिए छोड़ेता हूं ताकि यह थोड़ा नॉर्मल हो जाए उसके वाल इसे त्यार करेंगे तब तक मैं प्याज वगए रही क्टिंग कर देता हूं तो प्याज मुझे प्याज जानव ना रुडा है इसके लिए मने चौपव रखा और इसमें इसको डाल जो प्राप करने प्याज नहीं हो गया है भाट जऺ चॉप होआ है और बहुत ही जल्दी चॉप होआ है तो अगर आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ड़कल दूंगा बहुत बढ़े काम करता है यहां से तूद गया है अगर पिर भी काम करता है हमने इंतिजान कर दिया ऐसा जो गाड़ करें लेक्स टेल को रखना है कड़ाई में तो गाइस मैंने चिकन को पांच-छे बारी दो के अच्छी तरीके से पानी तरीके से धोया साथ में यह मैल्ड भी हो गया अब हाड नहीं रहा ठीक है सारे पीस अ अमारी रड़ी है तो प्रैंड अमें ग्यासाओं करूंगा अब अब शर्षावा तेल में यूज़ करने वागां तो तो एए थोड़ा जाओ रखी है तो फ्रक्सों के मैं डालते हैं अलतर दरम वह उस्यावाँ डाल देगे फुरकर ने भीटगे कर अ कि अ तो अ अ तेल पूरी तरीके ता जरा मुझी नहींगा है अब प्राव करेंगा करेंगे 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 प्याज अभी भुने भी नहीं है कि वाइटी प्याज है भुने नहीं है धंपे और अब डाल देंगे चिकन चिकन डल चुगा है इसको एक बार मिक्स करेंगे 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 छोड़ देंगे पांसार मिनट के लिए लेंगे थोड़ चल देंगे पांसार मिनट के लिए लेंगे जले ना तुक द करेंगे मेरा हे चिकन अपने आप ऑट्वाटिक मैरीनेट हो रहा है अपने ही रस से अपना ऐसली देर करन कर रहा हूं अ रिमिर्च पर यह हैं टमटर है हा स्मटलह श्लम्टले संब डारलीक अपने आप साब नाल लीजीए कि नभर लादाल जल्दिए हैं तो हरी में छुआने थोड़ी ज्यादा लिए अब अपने इसाप्स ले सकते हैं अगर आप कम खाते हैं चिकन में मज़ा आता ज्यादा मुर्च मसाल होगा तो मसाला में त्यार गर रहा हूं अगर आप इस चिकन को देखेंगे तो मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था और देखो इतना सारा पानी आ चुका है इसमें यह चिकन का अपना रश है ठीक है अभी थोड़ी दिर के लिए इसे दुबारा ढखके रख देंगे तब तक हम अपना मसाला प्रिस लेंगे अलका से इसे एक बार चला देंगे ताकि नीचे लगे नहीं यह को चिकन अल्रेड़ी गलना भी शुरू हो गया कि देखो कितना रश है इसमें इसमें सिरफ प्याज सरसो का तेल और चिकन है इसको दुबारा से डखेंगे हलकी से तेज करेंगे आज कि ज़्यादा ही सिम्प है और दुबारा से रख देंगे थोड़े देर के लिए मिक्स वाला मसाला त्यार है जिसमें है टमाटा हरीमेज अध्रक लसल ठीक है यह डाल चुका है यह त्यार हो गया है अब एक बारी चेक करेंगे तो लगबग त्यार हो चुका है अच्छी तरीके से भाइन आट हो चुका है फुटी के रस में इतना सारा रस छोड़ दिया है इसमें अब बाकी मसाले डालते हैं इसमें जो आपने क्यूरी बनाई यह वो डालेंगे बाकी मसाले नमकमीश बगड़ा डालेंगे अपने तो गर्मसाला चिकन मसाला यह आपने साथ से कमया ज़ादा कर सकते हैं यह जो जार में जो मसाला लगावा था उसको निकालने के लिए पाई डाला बस वह डाला है अब उसको ना भी डालने तो भी काम चल जालेगा लुक देखिए आप चिकन की, क्या बढ़िया मसाले दार चिकन लग रहा है, आप इस पर खड़े मसाले यूज़ को सकते हैं, और ज्यादा बढ़िया लगेगा, कलर भी बहुत बढ़िया आ चुका है, कोई कलर यूज़ नहीं किया हुआ, बस अब इसे थोड़ी देर पकने करेंगे, एक बढ़ी चेक करेंगे कि यह गल चुका है या नहीं, इस तरी के तरी चिकन थोड़ा खड़ा बनता है, अगर यह गल जाएगा तो इसमें थोड़ा सा धन्या एड़ करेंगे, और यह रड़ी है, मैंने यह चिकन एक बढ़ और ढखके रखा था, अलकी थी गया पूरी तरीके से रड़ी नहीं हुआ है, इसको फोड़ा सा पकने देंगे, ऐसे ही, गिरेवी टेस्ट कर लेता है, जिगन भी रड़ी नहीं हुआ है, फोड़ा खड़ा आसी पकने देंगे, ऐसे ही, इसको सिम कर देते हैं, तो यह है इसकी ग्रेवी, देखने में बहुत जादा मसाला लग रही है, टेस्ट करके देखते हैं, शांदा, बहुती बढ़िया मसाला बनाओ है, तो आप देज सकते हैं, ची का नमारा रही है, तो यह आरियर की लुक, देखने में बिल्कुरी बसक्रास लग रहा है, और गल पर चुगा है, तो बहुत बढ़िया तरीके भी कल चुगा है, टेस्ट बहुत बढ़िया है, इसका, मैं तो चिदन काने जा रहा हूँ, साथ में से सोड़ा सा गानिश कर देंगे, धनिया आपको गरह डाल के, तो यह है, प्रैस हरा धनिया काटावा, पहले से काट के रखा है, यह हम डाल देंगे थोड़ा से गानिश करने के लिए, थोड़ा जाला डाल दाओं, अच्छा लगता है, तो यह देखो कितना प्यारा लग रहा है, कुछ जादा ही मनने धनिया डाल दिया, क्योंकि मुझे पसंद है, इलका सा मिक्स भी कर देंगे, जादा मिक्स नहीं करेंगे, उपर उपर लगता है, तो अच्छा लगता है, ग्रेवी देखेंगे, आप क्या बढ़िया ग्रेवी बनी वी है, एकदम गाड़ी मस्ट, मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई झाल झाल झाल